Education Satguru के डेली जीके क्विज प्रोग्राम में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Daily quiz, mock test, current affairs, question and answer के लिए आप हमारी website www.educationsadguru.com पर भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन की शुरुआत कल के अभ्यास प्रश्न से करेंगे। कल हमने आपसे अभ्यास प्रश्न में पूछा था कि भारतीय वन्य जीव संस्थान यानी wild life institute of India का मुख्यालय कहाँ स्थित है। Option A Dehradun, B Shimla, C Guwahati या फिर डी पुणे। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी देहरादून। भारतीय वन्यजीव संस्थान का मुख्यालय देहरादून में स्थित है और यह चर्चा में इसलिए है क्योंकि हाल ही में ओडिशा सरकार द्वारा भारतीय वन्यजीव संस्थान से ऑलिव रिडले समुद्री कछुओं की गतिविधियों के बारे में नए सिरे से अध्ययन करने का अनुरोध किया गया है। चलिए आज का अपना पहला प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में बीसीसीआई ने किसे विमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 का टाइटल स्पॉन्सर बनाया है? Option A Dream Eleven, B Vivo, C Jio या फिर डी अनअकैडमी। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी यानी जियो। हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई ने जियो को विमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज के 2020 संस्करण के लिए टाइटल स्पॉन्सर के रूप में घोषित किया है। आपको बता दें कि बीसीसीआई और जियो के बीच हुई इस साझेदारी में Reliance Foundation Education and Sports for All का भी समर्थन होगा। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री मैसूद यिलमाज का निधन हुआ है? ऑप्शन ए मिस्र, बी रोम, सी तुर्की या फिर डी अर्जेंटीना। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी यानी तुर्की। हाल ही में तुर्की के पूर्व प्रधानमंत्री मैसूद यिलमाज का निधन हो गया है। उनकी उम्र बहत्तर वर्ष थी। आपको बता दें कि यिलमाज ने उन्नीस सौ इक्यानवे से 2002 तक मध्य दक्षिणपंथी मदरलैंड पार्टी का नेतृत्व किया था और वह 1990 के दशक में तीन बार देश के प्रधानमंत्री चुने गए थे। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए इकतीस अक्टूबर, बी एक नवंबर, सी दो नवंबर या फिर डी तीन नवंबर। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी एक नवंबर। प्रत्येक वर्ष एक नवंबर को दुनिया भर में विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें कि पर्यावरण को बचाने के लिए इस दिन इसके प्रति जागरूकता फैलाई जाती है। साथ ही लोगों की शाकाहारी खाने के प्रति रुचि को बढ़ावा देना भी इस दिवस को मनाने का प्रमुख उद्देश्य है। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन निम्नलिखित में से किस संगठन की वाणिज्यिक शाखा है? Option A DRDO, B ICMR, C ONGC या फिर डी इसरो। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी इसरो। एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो की एक वाणिज्यिक शाखा है और यह अंतरिक्ष विभाग के प्रशासनिक नियंत्रण में कार्य करता है। और यह चर्चा में इसलिए है क्योंकि हाल ही में संयुक्त राज्य की एक अदालत ने एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन को 2005 में एक उपग्रह सौदे को रद्द करने के लिए बंगलुरु स्थित स्टार्टअप देवास मल्टीमीडिया को 1.2 बिलियन अमेरिकी डॉलर का मुआवजा देने को कहा है। अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक हज़ार छक्के लगाने वाला पहला बल्लेबाज बना है? Option A A B de Villiers, B Chris Gayle, C Rohit Sharma या फिर डी महेंद्र सिंह धोनी। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी क्रिस गेल।
किंग्स इलेवन पंजाब की ओर से खेलने वाले क्रिस गेल ने हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक हज़ार छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। आपको बता दें कि टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने के मामले में किरोन पोलार्ड 690 छक्कों के साथ दूसरे स्थान पर हैं। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि annual status of education report यानी ए एस ई आर दो हज़ार बीस के अनुसार कितने प्रतिशत बच्चों के पास ऑनलाइन कक्षाओं तक पहुंच उपलब्ध थी? ऑप्शन ए ग्यारह प्रतिशत, बी तेरह प्रतिशत, सी सत्रह प्रतिशत या फिर डी बीस प्रतिशत। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी ग्यारह प्रतिशत। ग्रामीण भारत में लगभग साठ हजार छात्रों के फोन सर्वेक्षण का आयोजन करके हाल ही में annual status of education report 2020 जारी की गई। इस रिपोर्ट के अनुसार सर्वेक्षण में शामिल बच्चों में से 11 प्रतिशत बच्चों के पास ही ऑनलाइन कक्षाओं के लिए पहुंच थी। वहीं सर्वेक्षण में शामिल बच्चों में से केवल एक तिहाई को ही ऑनलाइन सीखने की सुविधा उपलब्ध हुई। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि हाल ही में लॉन्च केवड़िया पर्यटन सर्किट का विषय क्या है? ऑप्शन ए आत्मनिर्भर, बी समृद्ध, सी एकता या फिर डी एक भारत। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी यानी एकता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में गुजरात के नर्मदा जिले के केवड़िया में स्टैचू ऑफ यूनिटी परिसर के आसपास सत्रह पर्यटन परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। आपको बता दें कि सरदार पटेल के जन्म दिवस को एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस दिन प्रधानमंत्री ने परियोजनाओं का उद्घाटन किया और इन सत्रह पर्यटन परियोजनाओं को केवड़िया पर्यटन सर्किट कहा गया। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस व्यावसायिक समूह को 50 वर्षों के लिए मंगलुरु हवाई अड्डे का प्रभार दिया गया है? ऑप्शन ए अडानी समूह, बी आदित्य बिरला समूह, सी रिलायंस ग्रुप या फिर डी जेपी ग्रुप। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी अडानी समूह। हाल ही में अडानी समूह को मंगलुरु अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का कार्यभार 50 साल के लिए दे दिया गया है। आपको बता दें कि इस ग्रुप ने इससे पहले हवाई अड्डे के संचालन, प्रबंधन और विकास के लिए रियायत प्राप्त की थी। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में पटाखों की बिक्री एवं आतिशबाजी पर पूर्ण रोक लगा दी है? Option A Kerala, B Uttar Pradesh, C Karnataka या फिर डी राजस्थान। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी राजस्थान। हाल ही में राजस्थान सरकार ने दिवाली पर पटाखों की बिक्री पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। वहीं राजस्थान सरकार ने कोरोना संक्रमण को फैलाने से रोकने और कोविड 19 की परेशानी के मद्देनजर दीपावली पर पटाखों की बिक्री और आतिशबाजी पर भी रोक लगा दी है। इसके अलावा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अधिकारियों को बिना फिटनेस के धुआं उगलने वाले वाहनों पर सख्त कार्रवाई करने के आदेश भी दिए हैं। चलिए आज के सेशन का अपना आखिरी प्रश्न भी देख लेते हैं कि हाल ही में power grid corporation of India यानी पीजीसीआईएल ने किसे अपना निदेशक परियोजना नियुक्त किया है? ऑप्शन ए अभय चौधरी, बी राजीव कुमार, सी विनोद सचदेवा या फिर डी अश्वनी लोहानी। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी अभय चौधरी। हाल ही में अभय चौधरी ने power grid corporation of India limited के निदेशक का कार्यभार संभाल लिया है। वे इससे पहले कार्यपालिका निदेशक और सीएमडी समन्वय प्रकोष्ठ के प्रभारी के रूप में कार्य कर रहे थे। आपको बता दें कि वे एनआईटी दुर्गापुर से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से ग्रेजुएट हैं। चलिए आज का अभ्यास प्रश्न भी देख लेते हैं कि हाल ही में केंद्र सरकार ने सैनिक स्कूलों में ओबीसी को कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? ऑप्शन ए पंद्रह प्रतिशत, बी बाईस प्रतिशत, सी सत्ताईस प्रतिशत या फिर डी तीस प्रतिशत।
इस अभ्यास प्रश्न का आंसर आप हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। और यदि आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास हो। तब तक के लिए आप इस चैनल पर लगातार बने रहिए।